नमस्कार आप देख रहे हैं बुन्दिल खंडे एक्स्प्रेस न्यूज जो मैं हूँ आपके साथ मनोश तेवारी तो नजर डालते हैं अगली खबर पर जस्बंत राजबूत ने पुलिस बल पर साथियों एवं परिवार की महलाओं सहत हमला कर चोट पहुंचाई और मौके से भाग निकले सूचना मिलने पर टड़ा चोगी प्रवारी एचेस तॉम और पुलिस बल के साथ कारवाई करने पहुंचे लंबे समय से जस्बंत राजबूत द्वारा अवैत सराब के परिवहन की सूचना पुलिस को मिल रही थी जिसको पकड़ने के लिए पुलिस की नजर थी पुलिस ने सराब परिवहन में उपयोग की गई गाड़ी जप्त कर कारवाई सुरू कर दिये तरवेंजाट बुंदिलखंड एक्स्प्रेस निउज देवरी हम लोग कोवेड नाइंटीन जनता करफू की गाड़लाइन को पालं करवाने के लिए कत्वा रभाना हुगे थे कत्वा से भर्मान करते हुए हम लोग केवलारी गाहों पहुंचे हैं वहाँ पर सूचना मिली की जस्वंत राज्वू अवेद सराव का परिवहन करके घर पहुंचने वाला है जैसे हम लोग इसके पहले भी उसके द्वारा दारू बिक्रे करनी की सूचना है प्राफ्स हो रही थी जिसके लिए कापी समय से हम लोग उसको पकड़ने के लिए अपने मुख्यों लगाया हुँ लेते हैं उस दिराम को जैसे सूचने मिली हम लोग अटना इस थर को अहां पहुंचे गनाम के लारी और गाड़ी को अपने को ओट के खळा करके दो लड़के हमारी सेवल में थे हम दो लोग द्रेस में थे जैसे गाड़ी उसकी रुकी दरवाजे पर हम लोगों ने उसको राउंड़ अप किया तो उसने चल्ला चल्ला करके अपने लड़कां को गला लिए जिसमें उसके घर की महिलाएं और जोनों लड़के आगे हम लोगों को अटेक कर दिया जा हमको यह लगा कि यह हम लोगों से मुझी घुड़ा ले जाएंगे तो हमने जो जिस गाली में सराव रखी हुई थी उस गाली के लिए गाली को मारपीड की, हमारे आरक्षक को दांस से काड़ दिया, जेतें दो को मुंसी जी के साथ में मारपीड की, मेरे दोनों पेरों के उटने में चोटाई यह मेरे से चलते नहीं बना है।